Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 20th February 2022. 20 फरवरी 2022 का the Hindu newspaper analysis देखेंगे। और आप लोगों से रिक्वेस्ट इतनी रहेगी केवल कि please do like the video and do share it among your friends and do comment also and like हमको हज़ार से ऊपर करने आज है ना, तो कल भी रह गया था, थोड़ा थोड़ी सी कशिश रह गई थी लाइक लाइक्स वाली, तो आज आप उसको पूरा करिए। जो लोग भी देख रहे हैं वीडियो do like first, है ना। चलो टारगेट है, टारगेट को पूरा करते ना मिलके, फिर रात में देखने में मज़ा आएगा जब हज़ार से ऊपर हो जाएगा तो। तो that is from your side. Start करते हैं सबसे पहले आज के सवालों के साथ जिनके प्रीलिम्स में बहुत महत्ता रहेगी और आप आप इसको अटेम्प्ट करिए। इजी क्वेश्चन था, स्टैटिक के क्वेश्चन से अगर आप अटेम्प्ट करते, कल जैसे मैंने आपसे पॉलिटी पूछा था तो मज़ा आया था ना, हिस्ट्री पूछा था उसके पहले मज़ा आया था। आज जियोग्राफी के दो तीन क्वेश्चन है, आप लोग अटेम्प्ट करिए, बताइए कि आपसे मतलब सारे बन जाएँ तभी बताइएगा मुझे, है ना, नहीं बता दीजिएगा, नहीं बने तो भी बताइएगा। तो पहला क्वेश्चन है, consider the following statements regarding complex volcano. Complex volcano के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है complex volcano is a volcano that has an associated volcanic dome either in its crater और इन इट्स फ्लैंक्स। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है it always rises from the ground as a distinct singular dome. तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। uh, दूसरा क्वेश्चन है which of the following countries border Red Sea. तो इनमें से कौन सी कंट्रीज रेड सी को बॉर्डर करती हैं? Saudi Arabia, Yemen, Oman, Egypt, Djibouti. आपको बताना है कि कौन सी इसमें रेड सी को बॉर्डर करती है। One two three four, two three four five, one two four five, one two three four five. तीसरा सवाल है consider the following statements regarding fold mountains. तो फोल्ड माउंटेन्स के रिगार्डिंग बताना है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है fold mountains are created through a process called orogeny. दूसरा कह रहा है स्टेटमेंट कह रहा है they are created at convergent plate boundaries sometimes called continental collision zones. तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है most fold volcanoes are most fold mountains are composed primarily of igneous rocks. तो आपको बताना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है। Which of the following statements are correct? One and two, two only, two and three, one and three. तो let me tell you the answers one by one. लेकिन स्टैटिक के क्वेश्चन है, अटेम्प्ट करना जरूर है ना, क्योंकि ये असली आपकी तैयारी यही बता रहे हैं कि आपने साल भर क्या किया है ना। तो do attempt these questions. पहले सवाल का आंसर मैं आपको बताता हूँ। देखो पहला सवाल का जो स्टेटमेंट वन है कि complex volcano is a volcano that has an associated volcanic dome either in its crater और इन इट्स फ्लैंक्स। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, एग्जैक्टली यही लाइन एनसीईआरटी में लिखी हुई है, ठीक है ना, तो ये आपको याद रखनी है। दूसरा स्टेटमेंट गलत है क्योंकि जो कॉम्प्लेक्स वॉल्केनोज होते हैं वो एक सिंगुलर डोम की तरह नहीं होते, बल्कि स्ट्रेटो वॉल्केनो अलग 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 लेयर्स, अलग अलग स्ट्रेटास के थ्रू बने होते हैं ना। तो ये दूसरा स्टेटमेंट जो था वो गलत हो जाएगा कि ये सिंगुलर डोम की तरह राइज करते हैं। बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है, answer will be one only. दूसरा सवाल मैंने आपसे पूछा था कि इनमें से कौन सी कंट्रीज रेड सी को बॉर्डर करती हैं, तो सऊदी अरेबिया करती है, यमन करती है, ओमान नहीं करता है। ओमान तो बिल्कुल मतलब उसके अपोजिट है ना, ओमान उधर साइड, यमन और उसके साइड में ओमान होता है, तो यमन अगर कर रहा है तो ओमान नहीं करेगा, ऑब्वियस सी बात है, है ना। तो ये ओमान तो नहीं करता आपका, तो सऊदी अरेबिया करता है, यमन करता है, ओमान नहीं करता है, इजिप्ट का और जिबूती करते हैं फिर आपका। तो आपका कुल मिला के one two, one two four five C answer हो जाएगा इसका, वन टू फोर फाइव हो जाएगा, ठीक है। तीसरा सवाल था फोल्ड माउंटेन्स के रिगार्डिंग। तो फोल्ड माउंटेन्स के लिए लिखा है कि they are created through a process called orogeny. बिल्कुल सही बात है, जो वो फोल्ड राइज होता है ना उस प्रोसेस को ही ओरोजेनी कहते हैं, तो बिल्कुल सही है। दूसरा स्टेटमेंट है कि they are created at convergent plate boundaries which are known as continental collision zones। तो आपको पता होगा कि ये जो कॉन्टिनेंटल उसके थ्रू ही बनते हैं ये, चूंकि है ना फोल्ड माउंटेन्स, क्योंकि दोनों जो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है, जब कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल जब प्लेट्स हैं, जब वो एक दूसरे के साथ आमने सामने आएंगी तो ही फोल्ड बनेगा, है ना, अदरवाइज तो सबडक्शन होता है। अगर एक कॉन्टिनेंटल होती और एक ओशियानिक, देखो ये तो आपको पता है ना कि एक कॉन्टिनेंटल होती या एक ओशियानिक होती तो फिर वहाँ पर सबडक्शन जोन्स बन जाते हैं ना, और यहाँ पर आपका क्या है, यहाँ पे फोल्ड हो जाता है। जब कॉन्टिनेंटल कोलिजन जोन्स होती हैं तो वहाँ पे फोल्ड बनता है और फोल्ड आर क्रिएटेड। तो ये दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तीसरा स्टेटमेंट कि most of the fold volcano fold mountains are composed of igneous rock, गलत है ये स्टेटमेंट। इग्नियस नहीं बल्कि सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक रॉक से मिलकर बना होता है most of the fold mountains, है ना। जैसे आप देखो sedimentary rocks and metamorphic rocks से बना होता है। इग्नियस, इग्नियस तो वहाँ होगा जहाँ वोल्केनिक एक्टिविटीज इन्वॉल्व रहेंगे, है ना, और फोल्ड में वोल्केनिक एक्टिविटीज कहाँ होती हैं, तो इसलिए तीसरा स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। Answer will be one and two only, one and two इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो I hope you got clarity regarding that, ये आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे मैं आपको देखो कोई मैप भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे आपको रेड सी दिख रहा है, this is the Red Sea वाला portion, this is Red Sea. और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे कौन कौन सी कंट्रीज बिल्कुल टच कर रही बता देगा। रेड सी है यहाँ पे, ये आपको सऊदी अरेबिया देखो, यहाँ इजिप्ट देखो टच करता है, ये आपका देखो सूडान भी यहाँ पे टच करता है, इरिट्रिया भी यहाँ टच करता है, ये आपका जिबूती भी टच करता है पार्ट में, देन यमन टच करता है, कोई ओमान नहीं करता, ओमान इधर आ जाता है। मैंने यही बता रहा था कि यमन करता है लेकिन ओमान नहीं करता है, ठीक है। तो this is the thing which is important. अब यूएई लिख देंगे तो यूएई भी देखो नहीं करेगा, ईरान नहीं करेगा। तो इस तरीके से चीज़ें याद रखना ज़रूर है ना कि कौन सा पार्ट करता है कौन सा नहीं करता है। यहाँ ऊपर अगर आप देखेंगे जो इजिप्ट वाला रीजन है वहाँ पे आपको यहाँ पे इजिप्ट वाले रीजन में वो दिख रहा होगा, देखो यहाँ पे सिनाई पेनिनसुला, ये जो ये जो ट्रायंगुलर है ना एरिया, ये सिनाई पेनिनसुला का है। यहाँ पे गल्फ ऑफ अकाबा भी है, है ना। तो ये भी थोड़ा लोकेशन याद रखना, सिनाई पेनिनसुला और गल्फ ऑफ अकाबा यहाँ पे ऊपर आपको मिल जाएगा।
और फिर यहाँ पे नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये गल्फ ऑफ एडन वाला पार्ट है, ये रेड सी है, देखो ये रेड सी है, ये गल्फ ऑफ एडन है, और यहाँ बीच में आपका बाब एल मंडेब मिलेगा, बाब एल मंडेब मिलेगा, गल्फ ऑफ एडन मिलेगा, रेड सी मिलेगा, फिर यहाँ पूरा अरेबियन सी वाला पार्ट, पार्ट है, ठीक है ना। और that is the thing which is important. यहाँ पे ये, अ, सकोत्रा है, Socotra which is, which is the part of Yemen, Socotra Yemen, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। That is the thing which is important. I hope you got clarity regarding this, आपको समझ में आ गया होगा ये पूरा मैप, है ना। तो this was important map, I hope you got clarity. आगे मूव करते हैं, mains question of the day में आते हैं। तो आज का mains question of the day जो है, देखो कि why is India still known only for its IT and software engineers and not for its scientists and researchers, what needs to be done in order to rise the level of science and research in the country. तो अगर हमारी कंट्री की अगर आज प्रेजेंट कंटेम्प्रेरी सिचुएशन देखें तो हम आज भी अपने आईटी टेक्नोलॉजी और आउटसोर्सिंग और सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के लिए जाने जाते हैं ज़्यादा, रादर देन हमारे साइंटिस्ट्स के लिए, रिसर्चर्स के लिए, क्योंकि कोई बड़ी खोज या कोई बड़ा रिसर्च हमारे यहाँ नहीं हो रहा है ना, सब फॉरेन से इंस्पायर्ड है ज़्यादातर चीज़ें। तो आपको क्या लगता है कि what needs to be done in order to raise the level of science and research in the country, क्या करने की ज़रूरत है कि साइंस एंड रिसर्च की जो लेवल है इंडिया में बढ़े। वेरी गुड क्वेश्चन, बहुत अच्छा आंसर आप लिख सकते हैं अगर आप चाहें तो। तो please do try to attempt this question, है ना। मूव करते हैं न्यूज एनालिसिस पार्ट में। Kerala is planning to build a new dam in order to replace the 126 years old Mullaperiyar dam in Idukki district. तो केरला जो है वो प्लानिंग कर रहा है कि एक नया डैम बनाया जाए and it they will be replacing the old Mullaperiyar dam in the Idukki district. Mullaperiyar dam आपको पता होगा it's a masonry gravity dam, masonry gravity dam है जो कि, अ, पेरियार रिवर और मुल्लार और पेरियार रिवर के कॉन्फ्लुएंस में है। देखो यहाँ पे दो न-, हैं वैसे नदियाँ, Mullar river and Periyar river, दोनों अलग अलग है। मुल्लार पेरियार से ही मिलके मुल्ला पेरियार बना है, मुल्लार और Periyar. And it is located in the Cardamom Hills of the Western Ghats in, uh, Thekkady, Idukki district. तो ये लोकेटेड कहाँ पर है? कार्डमम हिल्स है, uh, in the Western Ghats in Thekkady, Idukki district, वहाँ पे लोकेटेड है। और ये कंस्ट्रक्शन होता है इसका 1887 से 1895 के बीच में बाय, uh, जॉन पेनीक्विक, पेनीक्विक द्वारा, जॉन पेनीक्विक द्वारा। And it also reach an agreement to divert water eastward to the Madras Presidency area. और वहाँ पे एक एग्रीमेंट हुआ कि वाटर जो है, पानी है, वो मद्रास प्रेसिडेंसी एरिया की तरफ भी भेजा जाएगा, ठीक है ना। अब देखो इसमें सबसे बड़ा जो इशू है केरला के लिए वो ऑपरेशनल इशू है। क्यों? क्योंकि ये डैम जो है वो लोकेटेड है केरला में, लेकिन इसका ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस जो है वो तमिलनाडु करता है, ठीक है ना। That is the major issue, that is, that is the biggest issue. The catchment area of the Mullaperiyar Dam itself lies entirely in Kerala and thus it is not an interstate river. It is not an interstate river, and in November 2014 the water level hit 142 feet for the first time in 35 years. The reservoir again hit the maximum limit of 142 in 2018 following incessant rains in the state of Kerala. बहुत ज़्यादा बारिश हुई, फिर, अ, पानी का जो लेवल था one, one forty two, one forty five feet तक बढ़ गया। अब इसका मेंटेनेंस कौन कर रहा है? तमिलनाडु कर रहा है।
डैम कहाँ लोकेटेड है? डैम लोकेटेड है केरला में। तो ये काफ़ी इश्यूज़ हैं यहाँ पे जो कि होते हैं और ऑपरेशनल इश्यूज़ के चलते ही अब केरला को ऐसा लगना है। और कई लोग इसको ये भी बोलते हैं ना कि कमज़ोर डैम है, टूट जाएगा, उसमें ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी चली रही हैं, है ना। अगला जो टॉपिक है वो है रिवार्ड प्रोग्राम का। रिवार्ड प्रोग्राम तो government of India, state government of Karnataka and Orissa and World Bank. याद रखिएगा, government of India, state government of Karnataka and Orissa and World Bank, इन्होंने 115 मिलियन डॉलर का रिवार्ड प्रोजेक्ट जो है वो अभी रिसेंटली बेसिकली उन्होंने साइन किया है, ठीक है ना। रिवार्ड प्रोग्राम है क्या? रिवार्ड का मतलब है rejuvenating watershed for agriculture resilience through innovative development, ठीक है ना। याद रखिएगा, रिवार्ड का फुल फॉर्म क्या है? Rejuvenating watershed for agriculture resilience through innovative development. Rejuvenating watershed for agriculture resilience through innovative development. Now this project aims to help national and state institutions adopt improved watershed management practices to help increase farmers resilience to climate change. इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत होता क्या है कि जो नेशनल और स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं उनको मतलब ये कहा जाता है कि आप इम्प्रूव इम्प्रूव्ड वाटरशेड मैनेजमेंट की प्रैक्टिसेस को अपनाइए। अब आप जब इम्प्रूव्ड वाटरशेड मैनेजमेंट की प्रैक्टिसेस अपनाएंगे तो पानी का सेव होगा, पानी की बचत होगी और इससे जो फार्मर्स हैं उनका रेजिलियंस टुवर्ड्स क्लाइमेट चेंज जो है वो बढ़ेगा, है ना। It will promote higher productivity and better income, ठीक है ना। It will promote higher productivity and better incomes. Reward program is being implemented in three to four Indian states and अभी जो टाइम पीरियड है वो इसका छः साल का प्रोजेक्ट का टाइम पीरियड दिया गया है। ऑब्जेक्टिव वही है कि बेसिकली जो सॉइल रन ऑफ होता है या या नेचुरल वेजिटेशन है, यहाँ पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जा सके, ग्राउंड वाटर को रिचार्ज किया जा सके, ग्राउंड वाटर टेबल को रिचार्ज किया जा सके, ताकि जो वाटर की कमी है या फिर जो क्लाइमेट चेंज का जो खतरा बना रहता है फार्मर्स के ऊपर, उससे उससे कहीं निजात मिल सके, उससे कहीं रेजिलियंस मिल सके। तो I hope you got clarity regarding that, आपको समझ में आ गया होगा ये चीज़, है ना। आगे की न्यूज़ आइटम्स देखते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा Narendra Modi ji flags off hundred Kisan drones. तो यहाँ पे हंड्रेड किसान ड्रोन्स, जैसे कि बजट में इस बार अनाउंस किया गया था कि किसान ड्रोन्स को जो कि है वो इस बार लॉन्च किया जाएगा। किसान ड्रोन्स आपका क्या क्या काम कर सकते हैं, जैसे इस बार पेस्टिसाइड्स को डालने का काम है, पेस्टिसाइड्स को डालने का काम है, ऊपर से एक मॉनिटरिंग और सर्विलांस का भी काम कर सकते हैं। खेतों के जो आउटपुट प्रोडक्टिविटी है उसके ऊपर भी निगरानी रखी जा सकती है कि कितना हुआ, फसल ख़राब है अगर उसका सपोज करो सर्वे करना है तो सर्वे का काम भी ड्रोन्स के थ्रू किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर के ये सारे काम जो है वो किसान ड्रोन्स की मदद से किए जा सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर ने यह भी कहा कि अभी तो ये सौ ड्रोन्स हैं, इंडिया को हम सेल्फ रिलायंट बनाना चाहते हैं ड्रोन टेक्नोलॉजी में। अभी तक हम, क्योंकि अभी आपने देखा होगा रिसेंटली एक नियम भी आया था जिसमें कहा गया था कि ड्रोन्स जो है उनका जो जो उसका इंपोर्ट है वो बंद कर दिया जाएगा और केवल और केवल ड्रोन्स के जो इक्विपमेंट्स हैं जो कंस्ट्रक्शन के लिए ड्रोन्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं केवल उनको इंपोर्ट किया जाएगा। तो इससे मतलब है कि हम इंडिया को सेल्फ रिलायंट बनाना चाहते हैं ड्रोन्स टेक्नोलॉजी में and that is the thing which is important. I hope you got clarity. अगली न्यूज़ है M H sixty R helicopters के रिगार्डिंग। तो ये बेसिकली फर्स्ट बैच जो है तीन M H sixty R multi role helicopters का contracted by Indian Navy from the United States, ठीक है ना, they are contracted by Indian Navy and United States and it will be scheduled to arrive in India mid July. याद रखिएगा ये मिड जुलाई तक इंडिया में आ जाएंगे। And M H sixty R याद रखिएगा, एम एच सिक्सटी आर। और ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि कहाँ से आ रहा है, ये आ रहा है आपका यू एस ए के साथ। हम कहाँ से प्रोक्योर कर रहे हैं इसको, तो ये हम प्रोक्योर कर रहे हैं यू एस ए से। तो that is the thing which is important. ये मल्टी रोल हेलीकॉप्टर्स कहलाते हैं, ठीक है ना, ये अलग अलग टाइप के रोल्स इनके रहते हैं जो कि ये पूरा कर सकते हैं। That is the reason why they are known as multi role helicopters, ठीक है। तो I hope you got clarity regarding this, आपको समझ में आ गया होगा ये, है ना। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी, कहाँ से आ सकता आ सकता है ये क्वेश्चन, है ना, कि कहाँ से आ रहा है कहाँ से नहीं आ रहा है। उसमें इसराइल दे देगा और रशिया दे देगा तो कंफ्यूज हो जाएगा आदमी, तो इसलिए पूछा जा सकता है, ठीक है। अब अगली न्यूज़ देखो यहाँ पे, no gender cap in orchestra bars. अब यहाँ पे क्या हुआ कि महाराष्ट्र में एक्चुअली एक रूल पास किया गया था, महाराष्ट्र पुलिस एक्ट 1951 के अंतर्गत एक रूल पास किया गया था कि जो कुछ फीमेल्स हैं उनके जो मुंबई में ऑर्केस्ट्रा बार्स हैं वहाँ पे उनको परमिशन नहीं दी जा रही थी, ठीक है ना। और ये कहा जा रहा था कि ये फीमेल की सिक्योरिटी है, विमेन की सिक्योरिटी के लिए ऐसा किया जा रहा है। तो ऐसे में जो महाराष्ट्र का ये लॉ है इसको सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन किया है एंड उन्होंने कहा कि जो नंबर ऑफ वुमेन म्यूजिशियंस हैं उनको कम नहीं कर सकते आप लोग, because what it will do is that it will stifle their uh, freedom, it will stifle their uh, freedom to vocation and all, है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भैया आप लोग बोल रहे हो कि विमेन की सेफ्टी के लिए ही हमने विमेन ऑर्केस्ट्रा का जो नंबर है वो कम किया हुआ है, तो आप उनको एक्स्ट्रा माइल चल करके उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करो ना, आप उनको उनके नंबर क्यों कम कर रहे हो, आप उनको क्यों हटा रहे हो कि आप अलाउड नहीं हो या आप ये कर नहीं सकते। तो basically that is the thing which is important. यहाँ पर जो जस्टिफिकेशन स्टेट गवर्नमेंट द्वारा दिया गया ये उन्होंने मना किया है सुप्रीम कोर्ट और कहा कि ये बिल्कुल गलत है and it is destructive of article fifteen three, जो आर्टिकल फिफ्टीन थ्री है, है ना, एंड uh, ये बिल्कुल उसके अगेंस्ट जाता है। जो और ऑब्वियसली बात है there should not be any discrimination on the base of caste, race, sex, religion and all, है ना। तो सेक्स के बेसिस पे भी आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Night pollinators, how moth help the Himalayas. अगली जो न्यूज़ है वो है नाइट पॉलिनेटर्स के रिगार्डिंग। अब ये मॉथ जो है they are vital for pollination, ये अभी हिमालयन इकोसिस्टम में स्टडी की गई है और इस स्टडी के बाद ये रिवील हुआ है दैट कि जो मॉथ स्पीशीज़ है, 91 species of moths are potential pollinators of 21 plant families in Sikkim and Arunachal Pradesh. तो ये नॉर्थ ईस्ट में स्टडी की गई जिसमें कहा गया कि 91 स्पीशीज़ है मॉथ्स की जो लगभग इक्कीस species of plant, twenty one species of plant in Sikkim and Arunachal Pradesh. Basically वहाँ पे ये पॉलिनेटर का काम करती है। पॉलिनेटर तो आपको पता ही होगा ना, जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रेवल कराने का माध्यम होते हैं पॉलिनेटर्स, ठीक है ना। That is the thing which is important. तो कुल मिलाकर के मॉथ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। पॉलिनेटर्स क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर पॉलिनेशन रहेगा तो ही प्लांट्स और ये सब उगते रहेंगे और ये जो प्रोड्यूसर और कंज्यूमर की जो साइकिल है वो चलती रहेगी, जो फूड चेन है वो चलती रहेगी। इसलिए पॉलिनेटर्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। So basically the result is very significant that they are pollinators and they are just like bees and butterflies, उनके उनका भी रोल है, मॉथ्स का भी रोल है, है ना। तो that is the thing which is very very important. I hope you got clarity regarding that as well, आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा यहाँ पे देखो लिखा हुआ है कि another interesting outcome of the study is that moth species Achaea जना जनता, एकिया जनता नाम की एक स्पीशीज है मॉथ की। It is a well known pest for various economically important plants, I was identified as a potential pollinator of three plant families, indicating that moth can provide benefit as pollinators even when acting as larval herbivores. तो ये लार्वल हर्बीवोर की जैसे काम कर रहा था, लेकिन फिर भी ये पॉलिनेटर की जैसे काम किया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था, आ, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्लांट स्पीशीज है बेसिकली, ये कहना चाहिए इंपॉर्टेंट मॉथ स्पीशीज है आ, आ, आकिया जनता, ठीक है। आगे मूव करते देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स है जिनके बारे में डिस्कस करना है। आगे आप मेरे साथ बढ़ सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो ऐसे कोई खास ऐसी न्यूज़ है नहीं, बस ये कि चाइना और रशिया बहुत करीब आ चुके हैं एक दूसरे के, तो दूसरे जो देश हैं उनको बड़ी दिक्कत हो रही है इस चीज़ से, क्योंकि रशिया और चाइनीज़ एक्सिस जो है बहुत ही खतरनाक है, कम्युनिस्ट एक्सिस है जो कि काफ़ी खतरनाक हो सकता है वर्ल्ड के लिए। So that is the major problem. आगे देखिए, Pune telescope helps in major breakthrough. तो ये एस्ट्रोनॉमर्स हैं जो कि national centre of physical astrophysics N N N C R A T I F R जो कि पुणे में लोकेटेड है, याद रखिएगा। N C R A national centre of radio astrophysics, N C R A क्या है? National centre of radio astrophysics. और ये टी I F R यानी कि टाटा इंस्टीट्यूट जो है उसका है T I F R in Pune. ये लोकेटेड कहाँ पर है? पुणे में लोकेटेड है। यहाँ पे एक टेलीस्कोप है जिसके थ्रू एक ऑब्जर्व किया गया है। यहाँ पर Uh, they have used uh, and the University of California in the US, University of California US में they have used the giant meter wave radio telescope. तो पुणे का जो आपका national centre for radio astrophysics TIFR Pune में लोकेटेड है वो, और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया यूएस का they have used the giant meter wave radio telescope to map the distribution of atomic hydrogen gas from the host galaxy of a fast radio burst for the first time. तो इसने क्या ऑब्जर्व किया है? Giant metre wave radio telescope ने क्या ऑब्जर्व किया है? They are mapping the distribution of atomic hydrogen gas. They are mapping the distribution of atomic hydrogen gas from the host galaxy of a fast radio burst, ठीक है ना, from the host galaxy of a fast radio burst for the first time. तो एक इंपॉर्टेंट डिस्कवरी है जिसमें कि पुणे का भी योगदान रह गया है ना, तो ये आप याद रखिएगा। This is the Pune telescope है ना, giant metre wave radio, giant metre wave radio telescope N C R A T I F R. N C R A क्या है? National centre for radio astrophysics, जो कि आपका पुणे में लोकेटेड है, उसके थ्रू ये यूज़ किया गया है। एफ आर बी यानी फास्ट रेडियो बर्स्ट का किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होता है एटॉमिक हाइड्रोजन गैस का, है ना, वो चीज़ किया गया है। फास्ट रेडियो बर्स्ट क्या होता है? Fast radio burst basically extremely bright radio pulse, जब एक्सट्रीमली ब्राइट रेडियो पल्स किसी डिस्टेंट गैलेक्सी से निकलती है that last only for a few milliseconds, and though they were first detected 15 years ago and over a thousand have been discovered so far, researchers still don't know what kind of astronomical object can produce so much energy in so little time. तो इसको 15 साल पहले पहली बार ऑब्जर्व किया गया था, है ना, 2006 के आसपास ऑब्जर्व किया गया था पहली बार, 2006-7 के आसपास। लेकिन आज भी रिसर्चर्स को नहीं पता कि कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं यूनिवर्स में जो कि फास्ट रेडियो बर्स्ट यानी कि इतने कम टाइम में इतनी ज़्यादा रेडियो एनर्जी जो है, उस रेडियो एनर्जी, रेडियो वेव्स के फॉर्म में एनर्जी जो है वो निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो basically they are the radio pulses that come from distant galaxies, है ना, याद रखिएगा। आगे मूव करते देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है, तो यहाँ पे और क्या हमको मिल सकता है देखने के लिए। यहाँ पे मेसियर 77 का नाम था, तो वो आप याद रखिएगा। इसको N G C 1068 भी कहा जाता है। इसको ये एक squid galaxy, it's a galaxy, याद रखिएगा। मेसियर 77 it's a galaxy. इसको N G C 1068 भी कहा जाता है, इसको स्क्विड गैलेक्सी भी कहा जाता है। तो कई बार ऐसे यूपीएससी, ये देखो बहुत ज़्यादा इस न्यूज़ तो मैं साइंटिफिकली है आपको बता भी नहीं सकता, इतने ज़्यादा साइंस, साइंस है इसके अंदर, कितनी ज़्यादा आपसे यूपीएससी पूछेगा भी नहीं, और अगर पूछेगा तो छोड़ देना उस क्वेश्चन को, ठीक है। लेकिन ये कुछ नाम है जो अगर पूछ लिया, बेसिक क्वेश्चन अगर पूछ लिया है ना कि मेसियर 77 न्यूज़ में था, ये क्या है, मेसियर 77 या स्क्विड क्या है, ये N G C 1068 क्या है, तो ये गैलेक्सी है, याद रखिएगा। आगे मूव करते हैं ईटिंग राइट। अब यहाँ पे हुआ क्या है कि first of its kind initiative, चार पुलिस स्टेशन है नेशनल कैपिटल न्यू दिल्ली में जिनको डेजिग्नेट किया गया है ईट राइट कैंपस के रूप में। They are designated at eat as eat right campus. अब याद रखिएगा इसको कौन डेजिग्नेट करता है, ईट राइट कैंपस के रिगार्डिंग डेजिग्नेशन करता कौन है, तो ये आपका करता है F S S A I, ठीक है ना। तो F S S A I जो है वो डेजिग्नेट करता है फॉर ईट राइट कैंपस का जो डेजिग्नेशन है वो कौन कर सकता है, वो ईट राइट ये आपका F S S A I कर सकता है, ठीक है ना। एफ एस एस ए आई का फुल फॉर्म क्या है, food safety and standard authority of India. Food safety and standard authority of India याद रखिएगा, minister of health and family welfare के अंतर्गत आता है। और इसको food safety and standard act 2006, food safety and standard act 2006 के अंतर्गत इसको बनाया गया था। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको बेसिक पता होनी चाहिए। और कुछ उस समय जो वेरियस एक्ट्स थे उनको हटाया गया था, उसके पहले के एक्ट्स को तब जाकर के इसको लाया गया था। तो वो कौन-कौन से एक्ट थे उनको लिख लो, एक, एक पूरी सूची बना लो। एफ एस एस ए आई को लाते समय कौन-कौन से एक्ट थे बेसिकली जिनको हटाया गया था आप बोल सकते हैं। तो एक तो था आपका prevention of food adulteration act 1954 का, 1954 का prevention of food adulteration act. Then एक था fruit products order, fruit products order 1955 का था fruit products order. Then meat food product order 1973 का था मीट फूड प्रोडक्ट ऑर्डर 1973। एक था आपका Edible oil packaging regulations order 1988 का था, एक था milk and milk products order 1992 का, milk and milk products order 1992 का। तो इन सबको रिपील कर करके एफ एस एस जो basically food safety standard act 2006 का जो है वो लाया गया था। ये आपको याद रखना है, this is the thing which is important. I hope you got clarity, है ना। तो अब इन्होंने ईट राइट कैंपस चार पुलिस स्टेशन को दिया, जाकि जो कि क्या करेंगे, they will provide the wholesome meals daily to police personnels at their canteens and mess. तो वो कैंटीन्स मेस में पुलिस जो पुलिस वाले हैं वहाँ पे उनको ही ये खाना प्रोवाइड करेंगे। They are the eat right campuses, ठीक है ना। They have met the benchmark of F S S A I five star category certificate. और इसमें Barakhamba police station, Tilak Marg police station, Connaught Place police station and Mandir Marg police station जो है वो इन चारों को ईट राइट कैंपस के अंतर्गत दिया जा रहा है, ठीक है ना। ये आपको याद रखना है, that is the thing which is important. Eat right है क्या? Eat right India is a flagship mission of F S S A I. It's a statutory body under ministry of health and family welfare, मैंने ऑलरेडी आपको बताया। मिशन का एम है, ईट राइट मिशन का एम है ensuring that citizens of the country are provided nutritious meals which help in reducing the burden of various lifestyle related diseases. ऐसा न्यूट्रिशियस खाना खाएं ताकि जो लाइफस्टाइल डिसीजेज हैं आजकल, जैसे कार्डियक अरेस्ट हो गया या डायबिटीज़ हो गया, तो वो सारी चीज़ें जो हैं, वो सारे इश्यूज, वो सारे इश्यूज ना रहे लोगों के अंदर, इसलिए ये ईट राइट जो मूवमेंट है उसको स्टार्ट किया जा रहा है, गया था, ठीक है। इसी को सेहतमंद दिल्ली भी कहा जाता है, कई लोग इसको सेहतमंद दिल्ली भी कहते हैं इनिशिएटिव, है ना, दिल्ली के अंतर्गत प्रॉपरली। तो जो बैड फूड है, जो कोलेस्ट्रॉल, बैड कोलेस्ट्रॉल वाला फूड है उसको नहीं खाना है, और जो अच्छा खाना है, गुड कोलेस्ट्रॉल वाला खाना है, वो खाना है, है ना। How did the ABG shipyard fraud happen? तो यहाँ पे अब एक जो एबीजी शिपयार्ड है, एबीजी शिपयार्ड याद रखिएगा, शिप बिल्डिंग कंपनी थी एबीजी, जो कि लगभग 2007 से 2012 तक इसका पीक पीरियड था। 2007 से 2012 तक इसका पीक पीरियड था। उसके बाद ये कंपनी डूबने लगी। जब ये डूबने लगी तो इन्होंने लोन रिस्ट्रक्चरिंग करवाई और जो अलग अलग बैंक से उनसे काफ़ी पैसा लिया, उस पैसे को इन्होंने डाइवर्ट किया अपने प्रॉफिट के लिए। अलग अलग जगह जगह पे इन्होंने प्रॉपर्टी खरीदी और ये सब सारी चीज़ें की। मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ फंड किया, मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ ट्रस्ट किया, इसके अलावा इन्होंने डाइवर्जन ऑफ फंड्स किया, इलीगल एक्टिविटीज़ जैसे कि अलग अलग जगह पे प्रॉपर्टी बनाना, ये फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज़ भी की, और इस तरीके से बैंकों को लगभग 22,842 करोड़ का ये घोटाला है जो कि किया गया है एबीजी शिपयार्ड द्वारा। This is the biggest fraud in the country, biggest banking fraud in the country, जिसमें कि एबीजी शिपयार्ड के जो वर्कर्स हैं, जो ऑफिशियल्स हैं, वो आ रहे हैं, जिनका नाम आ रहा है, है ना, जिसमें Rishi Kamlesh Agarwal who was the chairman and MD of this bank, Santhanam Muthuswamy, Ashwini Kumar, Sushil Kumar Agarwal, Ravi Vimal Nevatia, ये अलग अलग लोग थे जिनके नाम इसमें आए हैं। एबीजी शिपयार्ड्स जो कि शिप बिल्डिंग में थी, 2007 से 12 में इसका पीक चल रहा था और उसके बाद 12 के बाद जब शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री थोड़ा सा उसमें डगमगाई तो फिर ये बिल्कुल पूरी तरीके से डूब गई थे, नेस्तनाबूत हो गए थे ये लोग। और उस समय फिर उन्होंने काफ़ी फंड्स लिए, मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ फंड किया, अलग अलग जगह प्रॉपर्टी खरीदी, न केवल ये सारे काम किए बल्कि रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ लोन्स के माध्यम से आ, वो भी किया चीज़ें। तो that that is a thing which is important and I hope you got clarity regarding that. तो ये सारी न्यूज़ थी आज की। I hope you got clarity, आपको समझ में आ गया होगा। That is it for the day. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.